नमस्कार बहुत स्वागत है आपका आप कुछ चीजों को पसंद नहीं करते आप कुछ चीजों को स्विकार नहीं करते आप भरोसा नहीं करते सवाल यह है कि आप भरोसा करते हैं या नहीं लेकिन आपकी जिन्दगी वैसी ही है जैसी आपने अपनी लिए चुनी है ये आपको मानना होगा जब भी कोई बेक्ती आपको यह बोले कि आप नहीं कर सकते तो वो बस इतना कहना चाहता है कि ये आप नहीं कर सकते लेकिन आप खुद से वादा करें कि आप ये कर सकते हैं आप में संभावना है तभी तो उसने कहा कि नहीं कर सकते वो आपके यकिनन पैट ढूप कीच रहा है पर आपको किसी की बातों में आना नहीं है कई बार कुछ चीजों पर हम अटक जाते हैं अपने से उपर वालों को देख कर जलते रहते हैं और नीचे वालों को देख कर खुस होते रहते हैं लेकिन पहली बार अगर आपने कोई गलती की है तो वो गलती नहीं है अगर आप उसको बार बार दोहराएंगे तो ये सबसे बड़ी गलती है आपकी आप इस तरह से समझे कि जिन्दगी बस एक खेल है और आप जिन्दगी के खेल में तब तक आउट नहीं हो सकते जब तक आप मैदान में डटे रहते हैं दुनिया की कोई भी ताकत आपको नहीं हरा सकती अगर आप डटकर खड़े हैं अच्छे लोगों की संगती में रहें क्योंकि सुनार का कचरा भी बादाम से महिंगा होता है अच्छे लोगों की संगती हमेशा आपको एनरजी देगी अगर आप बहुत सारी मुसीबतों में गुजर रहे हैं एक बात हमेशा ही याद रखिए किसी तारे कभी अंधेरे के बिना नहीं चपकते क्योंकि ये मुसीबत आपको तपा कर कुंदन बनाने वाला है और फिर जो सवेरा होगा वो लाजवाब होगा किसी का हाथ तभी पकड़ना जब आप उसका साथ हर मुसीबत में दे सके तो कि बिना उम्मीद के तो कोई भी किसी का साथ नहीं देता बिना अपनी स्वार्थ के कोई किसी की मदद नहीं करता जब दिमाग कमजोर होता है परिस्थितिया समस्या बन जाती है जब दिमाग स्थिर होता है परिस्थितिया चुनोती बन जाती है लेकिन जब दिमाग मजबूत होता है तब परिस्थित यह अउसर बन जाती है अगर आपसे कोई कुछ मांगे तो दे दिया करो सुक्र करो उस भगवान का जो आपको देने वालों में रखा है मांगने वालों में नहीं पहले अपना करियर बनाईए फिर प्यार को वक्त दीजिए क्योंकि जमाना ही ऐसा है जिसके पास एक सुनहरा भविस्थे है लोग उसी का साथ पसंद करते है जिन्दगी में बड़े जरूर बनो मगर उनके सामने नहीं जिन्होंने तुम्हें बड़ा किया है सफल होने के बस तीन नियम है मेहनत जादा करो और इरादे को मजबूत रखो जिन्दगी में कुछ करना है तो सच बोल दो घुमा फिरा कर बात मत करो आप जितने स्ट्रॉंग रहोगे लाइफ उतनी ही इजी लगेगी एक इच्छा से कुछ नहीं बदलती एक निर्नाय सब कुछ बदल देता है निश्चे ही सब बदल कर रख देता है जो लोग अपनी सोच नहीं बदल सकते वो कुछ नहीं बदल सकते जिस बैक्ती ने अपनी आदतें बदल दी उनका कल यकीनन बदल जाएगा और जिसने नहीं बदली उसके साथ कल भी वही होगा जो आज हो रहा है आज तक होता आया है बस जिन्दगी में एक बाश सीख लें इंसान को तब तक कोई चीज हरा नहीं सकती जब तक वो खुद को हार ना मान कर बैठा हो हारा हुआ ना मान कर बैठा हो जिस दिन आपने खुल कर अपनी जिन्दिगी जी ली बस वही तिवार है बाकी सब तारीखे हैं केलेंडर के अंदर तो आप एक बाते हमारी हमेशा ही आप मान ले या सोचने पर आपको विबस कर देगा यह जो पल आप जी रहे हैं आज हमारा वीडियो आप सुन रहे हैं इस मोटिवेशन को सुन रहे हैं क्या आपको एक बात पता है? आज जो वक्त है, जो गुजर रहा है, हर पल गुजर रहा है, सुबह से दोपहर, दोपहर से साम, ये वक्त कभी दुबारा लोट कर नहीं आएगा. इसलिए हर पल को जीने का प्रियास करें, ना कि दुख में, गम में, टंसन में, नसे में, लाइफ को बरबात करें. होता वही है, जो आप चाहते हैं, लेकिन चाहने के लिए आपको दू कदम आगे बढ़ाना होगा. सफलता की सिर्फ एक ही परिभासा है. दिल से सेर करो, सब के साथ सेर करो, अगर आप खुस हो तो, लेकिन जरोज से ज़्यादा उतावले पन में खुसी को सेर मत करो, कि खुसीयों को नजर ही लग जाए. अगर आप में, जैसे कि आपका सर किसी पानी से भरेवे बाल्टी में, मुँ पकर कर, अंदर आपके सर पकर कर भर दे, तो आप अपने आपको बचाने के लिए पूरी एनरजी लगा देंगे. क्योंकि प्राबलम बड़ी है, तो जितनी बड़ी प्राबलम उतना ही बड़ा एनरजी, आप पूरा जोर लगा देंगे कि किसी तरह इसके हांस से छुटे और सर्म, फेस मेरा जो पानी के अंदर है, वहां से राहत मिले. अब ऐसा नहीं है कि आपकी पढ़ाई इन्पोर्टेंट नहीं है. हर एक चीज का इन्पोर्टेंस है. लेकिन क्या बिना पढ़े लिखे बेक्ती सफल नहीं हो सकते? क्या जिनोंने थोरी सी पढ़ाई की है वो आगे नहीं बढ़ सकते? जिन्दगी जीने के लिए एजुकेशन का दूर दूर तक कोई कनेक्शन नहीं है. क्योंकि आप देख लीजे, जितने भी लोग काम्याब हुए हैं न, उनके पास दूसरों से ज़्यादा जबाब नहीं, बलकि दूसरों से ज़्यादा अच्छे सवाल हुए हैं. यानि इतना पापरफुल बन जाएए कि लोग आपकी च्छों में आना चाहें, पर बनेंगे कैसे? सिंपल चीज है, आप में जो हुनर है, उसके बदूसरों आगे बढ़िए, आप में जो आपने जो लक्ष तै करके रखा है, जो आपके च्छोटे च्छोटे सपने हैं, उ डिजायर निकले, तो लोगों के दिलों में क्या? क्या होगा? सब कुछ रुख जाएगा, एक दिन के अंदर अंदर, लेकिन कामियाब होना कोई बड़ों का केल नहीं, बच्चों का केलना है, क्योंकि सक्सेसफूल हो जाएंगे, जिस दिन आप बच्चे बन जाएंगे, ज पिर जो लोग बीना सोचे बिचारे बस आगे बढ़ते जाते हैं, मस्त मौला इंदाज में, जो ज़्यादा बुधिमान बेक्ती होते हैं, जिनके पास ज़्यादा दिमाग है न, वो सिर्फ स्ट्रगल करते हैं लाइफ में, हर एक चीज के लिए स्ट्रगल, या फिर ऐसा क कर सकते हैं कि बहुत ज़्यादा सोचते हैं, बहुत ज़्यादा टेंसन में होते हैं, पर कुछ लोग ऐसर होते हैं हर पर मौला जो टेंसन ही ने रहते हैं और जिनकी के हर पल का लुपत उठाते हैं, क्या आप ऐसा बनना पसंद नहीं करेंगे? लोग क्या सोचेंगे? ये म सबसे अलग है हर किसी के हाथ में मोबाइल हर कोई अपनी फोटो ले रहा है लेकिन दुनिया की यह सबसे बरी बीमारी है कि लोग क्या कहेंगे इस चक्रों में मत फसिएगा वरना आप आगे नहीं बढ़ पाईएगा अगर आपको लगे कुछ कारे करने में सर्मा रही है करो और जो मरजी करो सारी सर्मो हया इस काले चसमे के अंदर ही रह जाएगी तब ना आपको किसी से आँखे चुराने से मतलब है ना कोई आपको क्या कह रहा किस नजर से देख रहा इन चीजों से आपको फर्क पड़ेगा करो वही जो दिल कहें आपकी जिन्दगी के बारे में सबसे अच्छा आपके माता पिता सोचते हैं और उसके अलावे कोई सोच ही नहीं सकता कई बार आज के जैसे बच्चे हैं युगा बर्ग हैं भटक जाते हैं लोगों की बातों में आकर अब आपके माता पिता हैं अपने हैं आपका अच्छा बुरा भला सब वही चाहत बुरा तो चाहते ही हैं भला चाहते हैं लेकिन माता पिता सब्दों को चासनी में भीगो कर नहीं कहते है वो सीधे कह देते हैं कि बैटा ये मत करो अच्छी बात नहीं हे करना बाद में तुम्हें परिसाणी होगी लेकिन दूसरे क्या कहेंगे कि Dun Ra oh आपने तो बहुत कमाल कर दिया, आप तो बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, तो ये दूसरे जो होते हैं लोग, लोग का मतलब होता है मूर्क बनाने वाले एक भीड, जो आपको हमेशा गलत रास्ते पे ले जाते हैं, सब्दों को चासनी में भीगो कर, कई बार युवा वर्ग जो सब्चना होगा, क्योंकि माता पिता से बगावत कहां तक सही है, क्या दो पल किसी के साथ आपने गुजार ली, दो मीठे सब्द बोल दिये, वो अपने हो गए, एक छुटपन से जो बड़े किये, आपने माता पिता, जो अपने सपनों को साइड रखकर, आपके लिए हर प पिसल रहा है, इसको आप पकड़िए, पॉजिटिव सोचिए, और माता पिता से बड़ा ही तैसी दुनिया में कोई नहीं ये लिखकर रख लीजिए, अगर अभी पता नहीं चलता तो उनके जाने के बाद यकिनन पता चल जाएगा, लेकिन देर ना हो जाए, हर हर झाल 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